तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम करने वाले हैं यहाँ पे इकोनॉमिक एप्लीकेशन, जो कि क्लास टेंथ ICSE बोर्ड्स के लिए है। और यहाँ पे हम money and banking वाली जो यूनिट का पार्ट है उसका inflation पार्ट को यहाँ पे हम कवर करेंगे, लेकिन ऑलरेडी हम इसके नोट्स को कर चुके हैं। अब हम यहाँ पे जो बोर्ड में क्वेश्चंस आए हुए last ten years के, जो कि आपके एग्जामिनेशन के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं और ये क्वेश्चंस कई बार रिपीट भी होते हैं और इसी के बेस पे क्वेश्चंस भी आते हैं। तो यहाँ पे हम लास्ट टेन ईयर के सारे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे और साथ ही साथ जो semester 2 का बोर्ड के द्वारा दिया गया specimen question paper है उसके भी क्वेश्चंस आंसर को हम यहाँ पे सॉल्व करेंगे। और बस अभी आपका जो टॉपिक है वो सिर्फ inflation वाले टॉपिक से लिया जा रहा है, जितने भी बोर्ड के क्वेश्चन है और जो specimen question paper से मैंने लिए हैं क्वेश्चन वो केवल inflation से ही लिए। चलिए वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। ये आज के लिए बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, अगर आप इसको करेंगे तो मे भी हो सकता है इससे कोई रिपीटेड क्वेश्चन आपको एग्जाम में मिल जाए। तो देखिए फर्स्ट क्वेश्चन है आपका जो कि 2013 में आया है। 2013 में आपसे inflation से रिलेटेड जो क्वेश्चन पूछा गया था वो था which section of society is most affected during the inflation, briefly explain. Means कौन सी सोसाइटी सबसे ज़्यादा उसका इफेक्ट पड़ता है inflation का, तो ये आपको एक्सप्लेन करना है। उसका आंसर हो गया the poor, जो गरीब लोग होते हैं रोज अफेक्टेड, उन पे सबसे ज़्यादा बुरा इफेक्ट पड़ता है ड्यूरिंग द inflation. Inflation आप पढ़ चुके हैं, inflation का मतलब महंगाई, यानी कि जब महंगाई होती है तो सबसे ज़्यादा बैड असर किस पे पड़ता है, पुअर पे। In times of inflation, inflation के टाइम पे poor people are able to buy lesser and lesser amount of goods and service than before. जो गरीब लोग होते हैं जब महंगाई बढ़ती है तो उनके पास महंगाई बढ़ने में उनके पास उतना अमाउंट नहीं होता है, क्योंकि उनका अमाउंट तो बिल्कुल फिक्स होता है, वो थोड़ी बढ़ रहा है। तो महंगाई बढ़ रही है तो महंगाई जब बढ़ती है तो वो अब ज़्यादा चीज़ें खरीद नहीं पाते, लेसर्स उनका मतलब बाई करना हो जाता है और साथ के साथ वो गुड्स और जो सर्विस लेते हैं उनकी भी अमाउंट में कम, क्वांटिटी में कम हो जाता है देन बिफोर, पहले के कंपेयर में अब वो ज़्यादा गुड्स और सर्विस नहीं परचेज कर सकते। तो inflation मेक्स द पुअर, और inflation क्या करता है, जो गरीब लोग होते हैं उनको और भी गरीब बना देता है और जो रिच होते हैं वो उनको और भी रिचर्स कर देता है। तो ये आपका यहाँ पे ए, ए, मतलब रोज इफेक्ट हुआ किस पे, ड्यूरिंग द inflation. किस लोगों पे होता है ये, किस सोसाइटी पे, पुअर्स पीपल्स पे। सेकंड क्वेश्चन आपका पूछा गया था what is the mean by running inflation, ये आपका क्वेश्चन पूछा गया था 2014, जो कि बोर्ड के अकॉर्डिंग मैंने यहाँ पे क्वेश्चन लिख रखा है। तो रनिंग inflation क्या होता है, When price rise rapidly at the rate around 10 to 20 percent per annum. अगर हमारे प्राइस इस तरह से प्रोडक्ट के या सर्विस के इस तरह से इंक्रीज होते हैं कि वो 10 से 20 परसेंट इंक्रीज जाते हैं, तो उसको हम यहाँ पे कहते हैं रनिंग inflation. मैं अभी इसको ज़्यादा डिटेल में एक्सप्लेन नहीं कर रहा हूँ क्योंकि मैं इस पर ऑलरेडी नोट्स की वीडियो बना चुका हूँ inflation की। अगर आप इसको पूरी तरह से डिटेल भी जानना चाहते हैं तो वहाँ पे आप इसको जाके देख सकते हैं, लेकिन यहाँ पे भी मैंने आंसर कंप्लीट लिखा हुआ है और इसलिए कि आपको यहाँ पे कोई प्रॉब्लम ना हो। तो इन रनिंग inflation क्या हो गया, when the price rise rapidly at the rate of around 10 से 20 परसेंट अगर इंक्रीज होते हैं पर एनम, तो उसको हम कहते हैं रनिंग inflation. और इस inflation का इफेक्ट हमारा किस पे पड़ता है, पुअर और मिडिल क्लास पे बहुत एडवर्सली मतलब निगेटिवली इफेक्ट पड़ता है। थर्ड क्वेश्चन आया था आपका mention two fiscal measures to control inflation. ये आपका क्वेश्चन आया 2014 में अगेन। तो हम फिस्कल के द्वारा कैसे कंट्रोल कर सकते हैं inflation को, तो हमारे पास टू फिस्कल मेजर होते हैं कंट्रोल करने के। नंबर एक, government should take steps to reduce unnecessary expenditure on non development activity. इसका क्या मतलब हुआ कि गवर्नमेंट को चाहिए कि वो एक ऐसा स्टेप उठाए जो कम से कम कर सके अननेसेसरी एक्सपेंडिचर। अननेसेसरी बोलते हैं जिस पे हमें ज़रूरत नहीं है उस पर खर्चा हम कम करें, जैसे कि किस पे होता है on non developing development activity, जो कि ज़्यादा डेवलप एक्टिविटी नहीं है तो उस पर अननेसेसरी एक्सपेंडिचर को हम कम करके क्या कर सकते हैं, कंट्रोल कर सकते हैं inflation को। एक दूसरा कस्ट दूसरा मेथड क्या है, custom duty on the import of essential commodity. Custom duty का मतलब है कि जो टैक्स लगाते हैं जब हम किसी चीज़ को इंपोर्ट कराते हैं, इंपोर्ट का मतलब होता है मंगवाते हैं, जो कि असेंशियल कमोडिटी, असेंशियल कमोडिटी जिसे कहते हैं जो हमारी डेली लाइफ में जिनकी सबसे ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है उसको हम बोलते हैं असेंशियल कमोडिटी। तो अगर उन उनको तो हमें चाहिए चाहिए, चाहे वो फिर महंगा हो चाहे सस्ता, खरीदना है ही आपको, इट मीन्स खाना तो आपको खाना पड़ेगा ही, चाहे महंगा मिले चाहे सस्ता। तो ऐसी चीज़ें जो हमारे लिए बहुत असेंशियल होती है और जब उसको इम्पोर्ट कराया जाता है तो उस पर जो टैक्स लगते हैं वो टैक्स कैसे होने चाहिए, रिड्यूस, कम से कम रिड्यूस टू इंक्रीज देयर, मतलब वो टैक्स कम से कम होना चाहिए ताकि उसकी सप्लाई हमारी कंट्री में ज़्यादा हो सके। तो ये काम गवर्नमेंट करेगी, जो कि आपके दो फिस्कल मेजर थे जिसके द्वारा हम कंट्रोल कर सकते हैं inflation को। ये तीन क्वेश्चंस आपके हो गए बोर्ड के आए हुए। नेक्स्ट आते हैं हम आगे फोर्थ क्वेश्चन पे। Briefly explain the effect on high level inflation on the following fixed income group, producer और क्रेडिटर एंड डेबिटर्स। तो ये क्वेश्चंस भी आपसे पूछा गया था 2014। देखिए तो 2014 में तीन क्वेश्चन आ चुके हैं आपके इसी inflation से रिलेटेड।
तो पहले हम इस पर अलग अलग इफेक्ट पढ़ते हैं, क्योंकि आपसे इफेक्ट पूछा जा रहा है कि कौन कौन से इफेक्ट इन कैटेगरीज पे होते हैं। तो पहला आपसे पूछा जा रहा है फिक्स इनकम ग्रुप पे क्या इफेक्ट पड़ेगा inflation का। तो फिक्स इनकम ग्रुप का मतलब क्या होता है? जैसे फिक्स इनकम ग्रुप का मतलब होता है जिनकी सैलरी बिल्कुल फिक्स होती है या जिनकी जो कमाई होती है, जो इनकम होती है वो बढ़ती बढ़ नहीं सकती है, वो उतनी की उतनी रहती है, फिक्स रहती है, तो वो कहलाते हैं आपके फिक्स इनकम ग्रुप। तो उनमें कौन से लोग आते हैं? वेज एंड सैलरी अर्नर्स, जो जिनको सैलरीज वगैरह मिलती है, तनख्वाह मिलती है, वो सारे फिक्स इनकम ग्रुप में आते हैं। और जब inflation बढ़ता है यानी कि महंगाई बढ़ती है तो उनको सफ़र होता है, सफ़र मतलब उनको दुख उठाना पड़ता है, यानी कि वो परेशान हो जाएंगे। क्यों परेशान हो जाएंगे? It is because the reason that, reason ये है कि जो वेजेस और सैलरी है, जो तनख्वाह है हमारी, do not increase, वो उतनी नहीं बढ़ पा रही है प्रोपोर्शन में जितना कि प्राइस यहाँ पे राइज हो चुका है, यानी महंगाई चीज़ों की बढ़ चुकी है, या कॉस्ट ऑफ लिविंग राइज, यानी कि जो लिविंग है, जो जीने के लिए चाहिए होती चीज़ें, वो भी राइज हाई हो चुकी है। तो जैसे कि आपकी तनख्वाह उतनी नहीं बढ़ी जितनी आपकी महंगाई बढ़ गई, तो आप उसको फिर कैसे उसको एडजस्ट करेंगे? तो उसके लिए आपको परेशान होना पड़ेगा, सफ़र करना पड़ेगा। तो जो inflation के टाइम पे सबसे ज़्यादा इफेक्ट पड़ेगा वो किस पे भी पड़ता है आपका फिक्स्ड इनकम ग्रुप वाले पे, क्योंकि उनकी सैलरी उस हिसाब से इंक्रीज नहीं होती है जिस हिसाब से उनकी महंगाई इंक्रीज हो रही है। सेकंड आता है आपका इफेक्ट किस पे? प्रोड्यूसर पे। प्रोड्यूसर किसे बोलते हैं? जो चीज़ों को प्रोडक्शन करते हैं, जो प्रोडक्ट को बनाते हैं, उन पे क्या असर पड़ेगा अगर महंगाई बढ़ जाती है तो। तो प्रोड्यूसर गेन, प्रोड्यूसर को तो फायदा होगा, गेन होगा ड्यूरिंग द inflation पे। अगर महंगाई बढ़ेगी तो प्रोड्यूसर को फायदा होगा। अब आप कहेंगे कैसे फायदा होगा, तो उसका रीजन है because price of their stock go up. जो उनके पास सामान पहले का स्टोर करा हुआ है, स्टॉक का मतलब होता है जो सामान उनके पास पहले का स्टोर किया हुआ है, अब उसके प्राइस क्या हो गए, बढ़ चुके हैं। यानी कि जब उन्होंने स्टोर किया था तब उसकी लागत उनके पास कम थी, लेकिन आज की डेट में प्राइस बढ़ चुके हैं तो उनका मार्जिन बहुत ज़्यादा मिल जाएगा। Thereby increasing their profit, इससे इनका प्रॉफिट भी क्या होगा, ज़्यादा होगा। And also price rise at a faster rate, और प्राइस भी जो बढ़े, जो inflation हुआ है बहुत तेज़ी से होता है, inflation फास्टर रेट, बहुत तेज़ी से प्राइस बढ़ते हैं than the cost of production. इसका मतलब जो चीज़ उन्होंने मतलब बनाने में लागत लगाई थी वो लागत उनकी बहुत कम थी। अब मैं इसको अगर आपको समझाऊं तो एग्जाम्पल से हम समझ सकते हैं इसको। जैसे कि कोई प्रोड्यूसर है वो क्या कर रहा है कि किसी चीज़ को प्रोडक्ट, जैसे सपोज कोई प्रोडक्ट बनाया उसने, इस प्रोडक्ट में मान लीजिए एक वन थाउजेंड का उसने मतलब लागत आई जब महंगाई नहीं थी, और ये उस समय जब रेडी होने पे मार्केट में तैयार होने के लिए सेल होने गया तो इसकी कीमत रखी गई टू हंड्रेड। तो यहाँ पे प्रोड्यूसर को फ़ायदा हुआ कितने का, टू हंड्रेड का। अब जब inflation हुआ तो inflation होने पे इसी की कीमत की जो लागत थी, लागत तो वहीं की वहीं वन थाउजेंड रही, क्योंकि ये स्टॉक में था, उसके पास पहले से था ये। तो अब इसमें इसकी लागत में कोई असर नहीं आया, लेकिन आज की डेट में वो महंगा होकर सपोज कितने का हो गया, फिफ्टीन हंड्रेड का हो जाता है।
तो अगर ये 1500 का हो जाता है तो अब देखेंगे तो यहाँ पे आपको फ़ायदा कितने का हो गया, फ़ायदा कितने का हो गया प्रोड्यूसर को, 500 का हुआ। पहले फ़ायदा जस्ट 200 का हो रहा था, अब कितने का फ़ायदा हो गया, 500 का। तो इस तरह से प्रोड्यूसर को क्या हुआ, गेन हुआ। अगर महंगाई बढ़ेगी तो प्रोड्यूसर जो कि सामान को, प्रोडक्ट को बनाते हैं, उनको बेनिफिट इसलिए होता है क्योंकि उनके पास कुछ ना कुछ माल पहले से स्टॉक में रहता है, जिसकी लागत वो पहले से लगा चुके हैं। अब जो महंगाई बढ़ती है तो महंगाई बढ़ने से उनको जो प्राइस होता है वो ज़्यादा से ज़्यादा मिलता है। नेक्स्ट आता है आपका क्रेडिटर एंड डिबेटर्स। तो क्रेडिटर्स और डिबेटर्स पे क्या इफेक्ट पड़ता है, तो आप ये भी पढ़, पढ़, पढ़ चुके हैं नोट्स में ऑलरेडी, लेकिन फिर भी मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। ड्यूरिंग inflation, inflation के टाइम पे जो डिबेटर्स होते हैं उनको फायदा होता है। डिबेटर्स किसे बोलते हैं, जो कर्जा लेते हैं, और क्रेडिटर को क्या होता है, लॉस होता है। क्रेडिटर किसे बोलते हैं, जो कर्जा देते हैं। अब कर्जा देने वाला लॉस में हो गया और कर्जा लेने वाला क्या हो गया, फायदे में। कैसे हुआ, व्हेन प्राइस राइज, जब प्राइस राइज हुए तो वैल्यू ऑफ मनी फॉल, तो वैल्यू जो थी वो कम हो गई मनी की। तो डिबेटर को फायदा इसलिए हुआ क्योंकि they now pay less in terms of good and service, क्योंकि उनको अब गुड सर्विस के लिए कम से कम पे देना पड़ रहा है। और क्रेडिटर को इसलिए लॉस हुआ because they get back the same amount, उतने ही अमाउंट की मनी को उन्होंने जो उधार दिया था उनको उतना ही मिलेगा। They get less term of good and service. तो इसको भी मैं आपको एक एग्जाम्पल से समझाता हूँ कि कैसे डिबेटर और क्रेडिटर्स को फायदा होता है, क्योंकि ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके लिए। तो देखिए यहाँ पे क्या है कि जैसे कि मान लीजिए कि ए है कोई पर्सन, ठीक है, उसने वन, वन लाख रुपीज उधार लिया। किससे उधार लिया, बी से। तो बी को जब वो रिटर्न करता है तो मान लीजिए उसको रिटर्न करने के लिए मान लीजिए फाइव परसेंट के हिसाब से उसने एक साल के लिए उधार लिया। तो जब वो बी को रिटर्न करेगा तो कितना करेगा, इस पे एक लाख पे अगर फाइव परसेंट निकालेंगे तो वो फाइव थाउजेंड आएगा, तो वन लाख फाइव थाउजेंड उसको वापस करना पड़ेगा। तो यहाँ पे आप देखेंगे बी को कितना फायदा हो रहा है, फाइव थाउजेंड का। तो ये तो आपका महंगाई से पहले था। अब जैसे ही inflation हुआ, inflation होने पे, अब जैसे inflation होने पे क्या हुआ, ए को अब ए ने एक लाख रुपए सपोज जो उधार लिए थे एक लाख रुपए किसी चीज में इन्वेस्ट कर दिए। किस में इन्वेस्ट कर दिए, जगह कम है मैं थोड़ा ऊपर समझा देता हूँ। तो ए ने उसको इन्वेस्ट कर दिया, गोल्ड में इन्वेस्ट कर दिया, एक लाख रुपए का सोना खरीद लिया। उस समय सोने की कॉस्ट थी मान लो कि आपकी फिफ्टी थाउजेंड पर तोला, तो उसने दो तोले, मतलब उसने दो तोले का मतलब दस बीस ग्राम उसने खरीद लिया, ठीक है। अब जब महंगाई बढ़ेगी तो गोल्ड भी बढ़ जाएगा। अब गोल्ड बढ़ेगा तो गोल्ड तो बहुत तेज़ी से बढ़ता है, तो आपको समझ लो उसने दो दो तोला जो था वो आपने उसने एक लाख का खरीदा, लेकिन अब वो जब सोने पे प्राइस हो गए तो उसके तोले के प्राइस हो गए, तो मान लीजिए सिक्सटी थाउजेंड पर सोलह पर तोला हो गया, यानी कि पर ग्राम कितना हो गया सिक्सटी थाउजेंड। तो अब उसके गोल्ड की कीमत कितनी हो जाती है, गोल्ड की कीमत हो जाएगी एक तोले पे दस हज़ार हो गई तो दो तोले पे हो गई बीस हज़ार, तो उसे एक लाख एक लाख बीस हज़ार का क्या हुआ, फायदा हो गया, यानी कि बीस हज़ार रुपये उसने कमा लिए जो उसने बी से उधार लिए थे। और जबकि उसको ए को बी को अभी भी महंगाई होने के बाद भी कितना रिटर्न करना है एक्स्ट्रा फाइव थाउजेंड। और यहाँ पे देखिए आप उसकी इनकम कितनी हो रही है, इनकम हो गई उसकी बीस हज़ार रुपये। तो बीस हज़ार रुपये में से अगर वो पाँच हज़ार उसको दे देता है तो ए को आपको कितना मिलते हैं पंद्रह हज़ार रुपये, और बी को अभी भी वहीं की वहीं कितने मिल रहे हैं पाँच हज़ार रुपये। तो चाहे महंगाई हो ना हो बी को पाँच हज़ार रुपये फिक्स है उसको। तो इस तरह से देखा जाए तो उसको यहाँ पे क्या हो रहा है, लॉस हो रहा है। और जो जिसने ए ने उधार लिया था तो उधार होने लेने मतलब यानी कि उधार का मतलब डिबेट जो डिबेटर्स है उसको क्या हो गया यहाँ पे बेनिफिट हो गया फिफ्टीन थाउजेंड का, और यहाँ पे जबकि उसको कितने का बेनिफिट हुआ फाइव थाउजेंड का, जो कि पहले से ही तय था जबकि महंगाई नहीं हो या हो। तो आपने देखा किस तरह से क्रेडिटर को बेनिफिट होता है और सॉरी डेबिटर्स को किस तरह से गेन होता है और क्रेडिटर को किस तरह से लॉस होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं आप यहाँ पे, जो कि आपका 2015 में आया हुआ है। तो आपने देखा दो 2014 से तीन क्वेश्चन आ चुके हैं। ये 2015 का क्वेश्चन है। क्वेश्चन में पूछा जा रहा है give a reason for the following statement. इसका स्टेटमेंट का रीजन बताइए। The fix income group is adversely affected during the periods of inflation. देखिए जब inflation होता है तो फिक्स इनकम ग्रुप वालों पे कैसा एडवर्सली का मतलब होता है नेगेटिव इफेक्ट पड़ना, रोज इफेक्ट पड़ना, तो किस प्रकार से उन पर नेगेटिव इफेक्ट पड़ता है। तो ये क्वेश्चन अभी हम ऑलरेडी इसी वीडियो में कर चुके हैं, लेकिन मैं यहाँ पे हर क्वेश्चन को बार बार आपको समझा भी रहा हूँ, सब आपको बार बार एक्सप्लेन करूंगा, क्योंकि उससे एक तो आपको याद होता रहेगा और आपको ये भी पता जाएगा कौन से क्वेश्चन ज़्यादा फोकस है जिस पे हम कर सकते हैं। तो फिक्स ग्रुप का अभी ऑलरेडी हम पढ़ चुके हैं, तो फिर से हम यहाँ पे दोबारा पढ़ लेते हैं एक बार। तो फिक्स ग्रुप इनकम किसे बोलते हैं, जिनके पास सैलरीज वगैरह मिलती है उनको हम यहाँ पे फिक्स इनकम ग्रुप वाले पर्सन्स को मतलब उसी में आते हैं। तो उनको क्या करना पड़ता है, जब महंगाई होती है तो उनको सफ़र करना पड़ता है ड्यूरिंग द inflation से। क्यों करना पड़ता है? क्योंकि जिस हिसाब से महंगाई बढ़ती है, because of the reason that wages and salary do not increase in proportion of rise in price of cost of living rise. मतलब जिस हिसाब से उन महंगाई बढ़ती है उस हिसाब से उनकी तनख्वाह या सैलरीज इंक्रीज नहीं होती है। तो इसका मतलब जो चीज़ महंगाई हो रही है तो महंगाई में कॉस्ट प्राइस तो बढ़ रहे हैं, लेकिन उनकी जो इनकम है वो वहीं की वहीं है। तो इस तरह से उनको यहाँ पे क्या करना पड़ता है, सफ़र। तो ये क्वेश्चन अभी हमने जस्ट पहले 2014 में भी देखा तो उसमें भी आया हुआ था, बट उसका थोड़ा पैटर्न चेंज था।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं सिक्स पे, state whether the following statement are true and false. पहले तो ये बताना है कि ये स्टेटमेंट ट्रू है या फॉल्स है। Give one reason for your answer. और ये क्वेश्चन आया आपका बोर्ड में 2016 में। तो देखिए 2016 में आपसे क्वेश्चन क्या पूछा गया, during inflation the debitor gain gain and creditor loss. तो ये जस्ट अभी मैंने फोर्थ क्वेश्चन कराया है, तो ये वो वाला क्वेश्चन आ गया, बट थोड़ा सा पैटर्न चेंज कर देते हैं। तो ये पूछना चाह रहा है कि अगर inflation के टाइम में क्या डिबेटर को गेन होता है और क्रेडिटर को लॉस, तो ये अभी आपने पढ़ा तो बिल्कुल सही है, डेबिटर को गेन होता है और क्रेडिटर को क्या होता है, लॉस होता है। तो आपको इसको एक्सप्लेन भी करना है, मैं फिर कर चुका हूँ, एक बार फिर से एक्सप्लेन कर लेते हैं ताकि आपको याद भी होता जाएगा। The given statement is true. पहले तो हम ये बताएंगे कि आपसे पूछा जा रहा था कि स्टेटमेंट ट्रू है फॉल्स है, तो ये स्टेटमेंट ट्रू है। तो रीजन क्या है, the reason is that, reason क्या है कि डिबेटर जो होते हैं वो गेन करते हैं because they now pay less in terms of good and service, क्योंकि inflation होने से पहले वो कम पे करते हैं, और क्रेडिटर जो होते हैं लॉस होते हैं because they get back, जब उनको वापस पैसा मिलता है अपना तो उतने ही अमाउंट का पैसा मिलता है जितने की पहले से बात हुई थी। जैसे भी हमने आपको समझाया भी पहले कि अभी पिछले फोर्थ क्वेश्चन में कि जो बी था वो आपका कौन था, यहाँ पे क्रेडिटर था, जिसको फाइव फाइव थाउजेंड का ही फायदा हुआ था जो महंगाई से पहले भी हो रहा था, लेकिन ए को ट्वेंटी थाउजेंड का फायदा हो चुका क्योंकि inflation हो गया था। तो आप अभी ये क्वेश्चन को समझ चुके हैं, इसमें मैं ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं कर रहा हूँ। तो they get less in terms of good and service. तो ये आपका fifth question, sorry six question हो गया। सेवेंथ क्वेश्चन पे आते हैं। तो सेवेंथ क्वेश्चन देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्यों इंपॉर्टेंट है ये, एक तो 2016 में आया है और एक 2011 में भी आया है। साथ के साथ इसके क्वेश्चंस के कई रूप हो सकते हैं, किसी भी फॉर्म में आ सकते हैं। तो ये क्वेश्चंस को मैंने हर तरीके से लिख दिया है जैसे कि आपसे एग्जामिनेशन में पूछा जा सकता है। देखिए पहला हम एक एक करके पढ़ते हैं। डिफाइन क्रीपिंग inflation क्या होता है, what is the impact of economy, इसका इकोनॉमिक पे क्या इफेक्ट पड़ता है। एक तो इस तरह से पूछा जा सकता है, और दूसरा कैसे पूछा जाता है, creeping inflation is regarded essential for economic growth, give reason. जो क्रीपिंग inflation है वो हमारे इकोनॉमिक ग्रोथ के लिए अच्छा होता है, इसका आप रीजन बताइए। तो दूसरे इस तरीके से पूछ लिया गया। थर्ड क्या हो गया, अब mild inflation is beneficial for economic growth. जो माइल्ड का मतलब होता है स्लो inflation होता है, वो भी इकोनॉमिक ग्रोथ के लिए अच्छा होता है। जस्टिफाई करना है इस स्टेटमेंट को। तो देखिए तीसरे तरीके से आपसे पूछ लिया गया। और लास्ट फोर्थ में आपसे पूछा गया था 2011 में, a moderate dose of inflation to necessary for the development of economic. जो मॉडरेट डोज होती है inflation की वो आवश्यक होती है डेवलपमेंट ऑफ इकोनॉमी। तो इसको भी आपको एक्सप्लेन करने के लिए कहा जा रहा है। तो देखिए इस सबके क्वेश्चंस के तरीके अलग अलग तरीके से है, लेकिन इन सबका आंसर कॉमन है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे देखिए बताते हैं क्रीपिंग inflation क्या होता है। तो क्रीपिंग inflation की डेफिनेशन देखते हैं।
When the rise in price is very slow like that of a snail और क्रीपर, जैसे कि प्राइस के जो राइस हो इस प्रकार से स्लो होगी जैसे स्नेल और क्रीपर। स्नेल क्या होता है, एक एनिमल्स होता है, और क्रीपर्स जो होता है एक सरकने वाली चीज होती है जिसको लताएं या बेल कहते हैं पेड़ों की। तो देखिए स्नेल भी बहुत स्लो चलता है और क्रीपर यानी कि जो पेड़ों की लताएं जो दीवार पे बेल के रूप में चढ़ाई जाती है वो भी सरक सरक के मतलब एक एक टाइम से जल्दी से बड़ी नहीं होती है, बहुत ही धीरे से वो इंक्रीज धीरे धीरे इंक्रीज होती है। तो इसी तरह से अगर प्राइस के जो प्राइसेस है वो भी राइस इस प्रकार से हो कि बहुत स्लो हो तो उसको हम क्या कहेंगे, क्रीपिंग inflation कहते हैं। क्रीपिंग inflation में जो प्राइस के रेट होते हैं वो टू से थ्री परसेंट तक के बीच बढ़ सकते हैं एनुअली, इसी को हम बोलेंगे क्रीपिंग inflation. अगर किसी चीज़ पे प्राइस रेट टू से थ्री परसेंट तक इंक्रीज हो रहे हैं तो वो आपका कहलाएगा क्रीपिंग inflation. अब देखिए अदर टाइप से क्वेश्चन पूछा जाता है कि क्या इंपैक्ट पड़ता है इकोनॉमिक का, तो उसका भी आंसर नीचे लिखा हुआ है। और क्रीपिंग inflation जो है वो इकोनॉमी के लिए ग्रोथ क्यों है, ये भी इसका आंसर हो जाएगा। और माइल्ड inflation बेनिफिशियल, इसका भी आंसर नीचे यहाँ पे आएगा। और मॉडरेट डोज, तो ये सारे आंसर का, सबके क्वेश्चंस का आंसर यहाँ पे कॉमन है जो कि मैं अभी एक्सप्लेन कर रहा हूँ। तो माइल्ड inflation या मॉडरेट inflation दोनों का मतलब है स्लो inflation, यानी कि क्रीपिंग inflation भी कह सकते हैं। तो जो माइल्ड inflation या क्रीपिंग inflation होता है वो हमारे लिए इकोनॉमिक ग्रोथ के लिए क्या होता है, बेनिफिशियल होता है, बहुत ही बेनिफिशियल होता है। क्यों होता है ये आपसे एक्सप्लेन करा पूछा जा रहा है किस प्रकार से होता है। Because increasing price of goods and service generally led to increase the profit margin. जब आपके प्राइस इंक्रीज होते हैं गुड्स और सर्विस के, लेकिन कैसे, बहुत स्लो। क्रीपिंग inflation में अभी आपने पढ़ा वेरी स्लो, जब प्राइस जो होते हैं धीरे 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 इंक्रीज होते हैं, एकदम से नहीं हो रहे हैं, तो उससे प्रॉफिट मार्जिन भी आपका बढ़ेगा। दिस इंक्लूड द प्रोड्यूसर, इससे जो उनको प्रोडक्ट को बनाने वाले जो प्रोड्यूसर होते हैं तो वो और भी ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करेंगे क्योंकि उनको प्रॉफिट मिलने लग जाएगा। एज अ रिजल्ट क्या होगा, लेवल ऑफ आउटपुट, लेवल और आउटपुट और एम्प्लॉयमेंट क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा कंपनी में, तो उससे आउटपुट भी बढ़ेगा, प्रोडक्ट की मांग बढ़ेगी और साथ में एम्प्लॉयमेंट लोगों को रोजगार मिलेगा। इस प्रकार से माइल्ड और क्रीपिंग inflation जो होंगे वो रिगार्डेड होते हैं असेंशियल इकोनॉमिक ग्रोथ के लिए। तो इसको भी मैं आपको एक एग्जाम्पल से ही समझाऊंगा तो आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगा कि हमारे इकोनॉमिक डेवलपमेंट या इकोनॉमिक ग्रोथ के लिए जो क्रीपिंग inflation कह सकते हैं, माइल्ड inflation या फिर मॉडरेट inflation है, बहुत इंपॉर्टेंट क्यों है, मतलब ग्रोथ के लिए जरूरी है। देखिए सपोज कि आज की डेट में जैसे कोई बिस्कुट ले लेते हैं पार्ले जी का, पार्ले जी का जो बिस्कुट है या फिर कोई और आइटम ले लेते हैं, तो मान लीजिए पार्ले जी का जो बिस्कुट है पाँच रुपये वाला, पहले बहुत पहले पाँच रुपये में आता था ये बिस्कुट्स। पार्ले जी गोल्ड का मैं आपको बता रहा हूँ जो एक ओरिजिनल बिस्कुट होता है। अब तो मार्केट में जो पाँच रुपये का बिस्कुट आता है वो ओरिजिनल नहीं होता है, वो ज़्यादातर मैदे के होते हैं। जो ओरिजिनल अगर आप बिस्कुट लेंगे पार्ले जी का तो वो आज की डेट में टेन रुपीज़ का मिलता है, उसको बोलते हैं पार्ले जी गोल्ड।
तो देखिए पहले पाँच रुपये का आपका बिस्कुट आता था, बहुत पहले की बात, नाइनटी नाइनटी नाइन्टी की बात करते हैं तो यहाँ पे पाँच रुपये का ओरिजिनल बिस्कुट आपको मिला करता था पार्ले जी गोल्ड का। लेकिन अब धीरे धीरे उस पर प्राइस बढ़ना स्टार्ट हुए, छः हुए, सात हुए, आठ हुए, तो हमें हमारी इकोनॉमी पे हम पे कोई असर नहीं पड़ा, क्योंकि जिस हिसाब से उस पर प्राइस हुए हमारी इनकम भी उस हिसाब से थोड़ा थोड़ा इंक्रीज होती है। तो हम उसके साथ एडजस्ट करते करते आज की डेट में वो टेन रुपीज़ का हो गया, इट मीन्स पाँच जस्ट डबल हो गया उसके प्राइस। तो हमें ये बहुत स्लो चला है प्राइस। आज 2022 की बात कर रहे हैं तो ये एक लॉन्ग इस टर्म्स में अगर कंपेयर करेंगे तो 30 सालों का डिफरेंस आएगा, जो कि काफ़ी लॉन्ग टाइम का डिफरेंस मानेंगे। तो ये बहुत धीरे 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 इसके प्राइस इंक्रीज हुए, बिल्कुल कैसे स्नेल और क्रीपर की तरह। तो इससे क्या हुआ कि आपको जो प्रोड्यूसर थे उनको भी इनमें मार्जिन मिलने लगा। पहले पाँच रुपये मिलते थे, अब उनको कितने रुपये मिलते हैं, दस रुपये, तो जस्ट डबल रुपये मिले। तो प्रोड्यूसर को क्या हुआ कि वो और भी ज़्यादा इन्वेस्ट करने लग गए, क्योंकि लोग उसको अभी भी खाना उन्होंने छोड़ा नहीं, लोग आज भी परचेज करते हैं। तो अब उन्होंने जब और इन्वेस्ट किया तो उनके लिए फिर एम्प्लॉयमेंट भी चाहिए होंगे। अगर वो सामान को बढ़ाएंगे तो एम्प्लॉयमेंट भी बढ़ेंगे, एम्प्लॉयमेंट बढ़ेंगे तो रोजगार मिलेगा, <coughs> लोगों को क्या मिलेगा, रोजगार मिलेगा, और रोजगार मिलेगा तो इससे हमारी इकोनॉमिक कंडीशन क्या होगी, ग्रोथ होगी। जब लोग वर्किंग करते हैं और एम्प्लॉयमेंट होते हैं तो उससे इकोनॉमिक डेवलपमेंट क्या होता है, इंक्रीज होता है। तो इस तरह से आप देखेंगे तो ये क्रीपिंग inflation जो होता है हमारे इकोनॉमिक कंडीशंस या इकोनॉमिक ग्रोथ कह सकते हैं, इकोनॉमिक डेवलपमेंट, इन सब के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो ये आपका सेवेंथ क्वेश्चन था। नेक्स्ट आते हैं हम एट्थ क्वेश्चन पे, जो कि आपसे पूछा गया, कौन सी ईयर का क्वेश्चन है, 2017 का। State whether the following statement is true और फॉल्स, गिव रीजन। अब देखिए ये क्वेश्चन में पूछा जा रहा है inflation जो है फेवरेबल इफेक्ट पड़ता है ऑन प्रोड्यूसर पे, जो प्रोड्यूसर होते हैं उन पे एक फेवरेबल मतलब उनके फेवर में पड़ता है। तो ये अभी हमने जस्ट डिस्कस भी करा है, फिर से रिपीट तरह से कोई देखिए क्वेश्चन बदल बदल के आ रहे हैं लेकिन सबका मतलब वही रिपीट होके आ जा रहा है। The given statement is true, ये बिल्कुल स्टेटमेंट ट्रू है, प्रोड्यूसर को फा-, मतलब फायदा होता है। तो ये फिर से हमने लिख दिया producer gain during the inflation. Producer को इसलिए फायदा होता है क्योंकि जो उनके पास स्टॉक्स होते हैं उनके प्राइस बढ़ जाते हैं और उनको यहाँ पे बहुत ज़्यादा प्रॉफिट मिलता है, जिसके कारण and also price rise faster rate भी होते हैं, तो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन की वहाँ पे उनको उतनी नहीं होती जितने की उनको यहाँ पे कॉस्ट मिलती है उनको सेलिंग करने पे। तो ये ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं, फिर भी मैंने उसको दोबारा यहाँ पे लिख दिया है। नेक्स्ट 2018 की बात करेंगे तो यहाँ पे क्वेश्चन आया था डिफाइन inflation, inflation की डेफिनेशन पूछी गई थी। तो a situation in which price of good service continuously rise at a fast prices, अगर किसी चीज़ के प्राइस बहुत लगातार बढ़ रहे हैं और जल्दी बहुत इंक्रीज हो रहे हैं तो और वैल्यू ऑफ मनी क्या हो रही है, फॉल हो रही है, तो इसको हम क्या कहते हैं, inflation कहते हैं।
नेक्स्ट आता है आपका यहाँ पे, जो कि आपका क्वेश्चन आया था 2019 में, explain the impact of inflation on the fix income group of people. देखिए ये क्वेश्चन कई बार रिपीट हुआ है, फिक्स इनकम ग्रुप पे क्या इफेक्ट पड़ता है, तो ये हम डिस्कस कर चुके हैं कि जो फिक्स इनकम ग्रुप वाले होते हैं वो वेज और सैलरीज वाले होते हैं, जिन पे निगेटिव इफेक्ट पड़ता है during the period of inflation. क्यों पड़ता है? It is because of the reason that wage and salaries do not increase in proportion of the rise price और कॉस्ट ऑफ लिविंग राइसेस। ये टेंथ क्वेश्चन था। अब देखिए यहाँ पे जैसे कि मैंने स्टार्टिंग वीडियो किया था कि यहाँ पे हम स्पेसिमेन जो टू, semester 2 के लिए बोर्ड के द्वारा दिया गया तो उसके भी हम यहाँ पे क्वेश्चंस, पेपर के क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे, लेकिन वो मैंने केवल inflation वाले ही लिए, पूरा पेपर सॉल्व नहीं किया है। मैं आगे के जितने भी वीडियो बनाऊंगा सबके स्पेसिमेन के QUESTION PAPER उसमें लास्ट में रख दिया करूँगा। तो देखिए पहला क्वेश्चन आपसे यहाँ पे पूछा गया है specimen paper में, study the relationship in the first pair of the word and complete the second pair. जैसे फर्स्ट पेयर में आपसे पूछा गया क्रीपिंग inflation कितना से कितना बढ़ता है, 2% से 3%, तो उसी हिसाब से आपको बताना है कि रनिंग inflation कितना इंक्रीज होगा। तो अभी आपने डेफिनेशन पढ़ी थी रनिंग inflation जो होता है वो 10% से कितना होता है आपका इंक्रीज, 20%। अब आप ये टैली कर लिए 10 से 20 के बीच में, ये तो लाई कर ही नहीं रहा है, तो ये आपका आंसर नहीं है। हाँ ये 8 से 20 है बट 10 नहीं आ रहा, तो इसका ये मतलब नहीं है, लेकिन अब अब 10 चला गया तो ये आपका कौन सा हो जाएगा, रनिंग। और ये भी 10 से नीचे और ये 20 से ऊपर है तो ये आपका हो गया हाइपर वाला। और ये जो, जो अप टू कहाँ तक है, 8 तक है, तो वो आपका यहाँ पे जो है वो स्लो मॉडरेट वाले कहलाते हैं आपके। तो यहाँ पे जो इसका करेक्ट आंसर है वो है आपका बी पार्ट, जिसको 10 से 20% के बीच में कहा जाता है रनिंग inflation. तो ये आपका यहाँ पे बी पार्ट आपका करेक्ट आंसर हो गया। अब देखिए सेकंड क्वेश्चन specimen paper से पूछा गया था, what is galloping inflation. Galloping inflation क्या होता है? तो देखिए गैलोपिंग inflation हम किसे बोलते हैं, हाइपर inflation का अदर नेम क्या होता है, गैलोपिंग inflation. तो गैलोपिंग inflation का मतलब है आपको बताना है हाइपर inflation. तो क्या हो गया ये दोनों का मतलब, when prices rise very fast at double और triple digit rate from more than 20 से 100% पर एनम इंक्रीज होते हैं या उससे भी ज़्यादा, तो उसको क्या बोलते हैं, हाइपर और गैलोपिंग inflation कहते हैं। और इस inflation में क्या होता है, total collapse of the monetary system, पूरा मॉनेटरी सिस्टम हमारा कोलैप्स हो जाता है because of the continuous fall in the purchasing power of money, क्योंकि परचेसिंग पावर मनी डिक्रीज हो जाती है। Under hyper inflation the price rise very price prices rise very price rise every moment, हर पल उसके प्राइस क्या होते हैं, इंक्रीज होते हैं।
और ये थर्ड क्वेश्चन है आपका इसी specimen paper से, can inflation lead to economic development, क्या inflation इकोनॉमिक डेवलपमेंट में कोई अपना रोल करता है? अगर करता है तो आप उसका आंसर रीजन के साथ बताइए। तो देखिए ये क्वेश्चन अगर आपको ध्यान होगा 2011 में आया था, जिसके संग हमने कई क्वेश्चंस के पार्ट पढ़े थे बट आंसर एक था। तो हमारा वो था माइल्ड inflation और क्रीपिंग inflation. ये भी हमने डिस्कस करा है कि ये हमारी इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि अगर थोड़ा बहुत इंक्रीज नहीं होगा तो प्रोड्यूसर प्रोडक्ट को मार्जिन नहीं मिलेगा, और मार्जिन नहीं मिलेगा तो लोगों की तनख्वाह वो बढ़ा नहीं पाएंगे, और लोगों की तनख्वाह नहीं बढ़ेगी तो लोग काम भी करना पसंद नहीं करेंगे। इस तरह से इकोनॉमिक डेवलपमेंट हमारा डाउन हो जाएगा। तो यहाँ पे हम डिस्कस कर चुके हैं इसको अभी पीछे हमारे 2011 और एक और आया था, मुझे अभी ईयर्स कंफर्म नहीं है। तो ये हमने चार पांच तरीके से जो क्वेश्चन लिखे थे उसी का ये उसी रूप से ये पूछा गया है। तो देखिए अब माइल्ड inflation और क्रीपिंग inflation बेनिफिशियल होता है किसके लिए? इकोनॉमिक डेवलपमेंट ग्रोथ के लिए। क्यों? क्योंकि इससे क्या होता है, इंक्रीज प्राइस होते हैं गुड्स और सर्विस के, generally lead to increase in the profit margin. जब आपका माइल्ड यानी कि क्रीपिंग inflation कह सकते हैं, स्लो inflation में जब प्राइस इंक्रीज होंगे तो उससे प्रॉफिट भी बढ़ेगा। जब प्रॉफिट बढ़ेगा तो जो प्रोड्यूसर्स होते हैं वो अपना ज़्यादा से ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करेंगे, और जब वो ज़्यादा इन्वेस्ट करेंगे तो उनको आउटपुट ज़्यादा लेने के लिए एम्प्लॉयमेंट भी ज़्यादा चाहिए होगा। एम्प्लॉयमेंट यानी लोगों को रोज़गार मिलेगा, और रोज़गार मिलेगा तो इकोनॉमिक में डेवलपमेंट होगा। इस प्रकार से माइल्ड और क्रीपिंग inflation क्या होता है, इकोनॉमिक ग्रोथ के लिए बहुत ही अच्छा है। तो ये तीन क्वेश्चंस आपके स्पेसिमेन से पूछे गए हैं, किससे? inflation से। एक आध क्वेश्चन एक्स्ट्रा मैंने यहाँ पे कुछ अदर मेरे हिसाब से क्वेश्चन मैंने रख दिए कि मे भी पूछे जा सकते हैं। तो क्वेश्चन है आपका, what are the main cause behind the current inflation of India. आज की डेट में जो महंगाई बढ़ रही है उसका मतलब मेन रीजन कौन है? The main causes behind the current are, कौन कौन से रीजन है? नंबर एक, increase in the supply of broad money. Number दो, fluctuation in the output and supply. तीसरा, globalisation of the Indian economic, जिसका मेन रीजन है due to the hike in oil price. तो आप इस क्वेश्चन को भी थोड़ा कर लीजिएगा। सेकंड क्वेश्चन है आपका, how was inflation affect the consumer. महंगाई किस प्रकार से कंज्यूमर पे इफेक्ट डालती है? कंज्यूमर किसे कहते हैं? जो कि परचेसिंग, यानी हम आज की डेट में हम और आप सब क्या है, कंज्यूमर है, क्योंकि हम कुछ ना कुछ हमें मार्केट से खरीदना पड़ता है, तो उन पर क्या इफेक्ट पड़ेगा? तो during inflation the consumer are badly affected specially. तो कंज्यूमर जो होंगे बहुत बुरी तरह से अफेक्टेड हो जाएंगे if the price necessity of the life rise rapidly. वो वाले कंज्यूमर जो, जो हम उन चीज़ों को खरीदते हैं जो हमारे लिए लाइफ के लिए ज़रूरत की चीज़ें होती है, अगर उस पर प्राइस तेज़ी से बढ़ते हैं तो उस पर बहुत बुरा असर पड़ेगा। क्यों पड़ेगा? Consumption level of the consumer has been going down, क्योंकि कंजप्शन लेवल क्या हो जाएगा, बहुत धीमा हो जाएगा। इट मीन्स कि अगर हम आज की डेट में चार रोटी खाते खाना, महंगाई बढ़ेगी तो हमें खाना खाना कम करना पड़ेगा, क्योंकि हमारे पास चार रोटी को खरीदने के लिए पैसे नहीं होंगे। और जब चार रोटी की जगह दो रोटी खाएंगे तो हमारी हेल्थ पे भी असर पड़ेगा। तो इस तरह से देखा जाए तो उस पर बैडली इफेक्ट होना शुरू हो जाएगा।
Consumer belonging to the lowest paid, और उन कंज्यूमर पे ज़्यादा इफेक्ट पड़ेगा जिनकी तनख्वाह बहुत कम होती है, लोएस्ट पेड वाले होते हैं क्लास के, या फिक्स इनकम ग्रुप वाले, या जिनकी तनख्वाह क्या होती है फिक्स होती है, जिनकी तनख्वाह महंगाई के हिसाब से नहीं बढ़ती है, तो उन पर सबसे ज़्यादा ये असर पड़ेगा। तो ये दो क्वेश्चन मेरे हिसाब से बहुत इंपॉर्टेंट लगे थे, इसलिए मैंने आपको यहाँ पे इस यहाँ पे इसको करवा भी दिए। तो फ्रेंड्स यहाँ पे जितने भी क्वेश्चन थे टेन ईयर्स के वो मैंने inflation से करा दिए, और अगर आप inflation को पूरी तरह से नोट्स के रूप में देखना चाहते हैं तो मैंने ये चार वीडियो बनाए हैं बैंक money and banking को चार कैटेगरी में डिवाइड किया गया है पूरे कोर्स को। दो यूनिट है आपकी, एक है state the state and the economic development और एक है money and banking. तो जो अभी मैंने आपके बोर्ड के टेन ईयर्स के क्वेश्चन कराए हैं वो केवल inflation वाले टॉपिक से ही कराए हैं, और मैं बहुत जल्दी इन तीन टॉपिक्स पे आपको और बोर्ड के क्वेश्चन प्रोवाइड कराऊंगा, और साथ ही साथ जो अदर यूनिट है स्टेट एंड इकोनॉमिक डेवलपमेंट, इसके भी तीन पार्ट में मैंने वीडियो बनाए हैं जो कि नोट्स के रूप में ये कंप्लीट है। अगर आप यहाँ पे कंप्लीट नोट्स को पढ़ लेंगे तो ये टेन ईयर्स क्वेश्चन को आपको समझने में कुछ भी दिक्कत नहीं होगी। और जैसे कि अभी हमने inflation के टेन ईयर्स के क्वेश्चन समझे तो आई होप कि inflation के क्वेश्चन आपको बहुत ईजी लगने लग गए होंगे, और मे भी हो सकता है वीडियो को देखते देखते साथ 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 आपको याद भी होने लगे होंगे। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरे टेन ईयर्स के वीडियो बहुत अच्छे लगे होंगे और ये एग्जामिनेशन में बहुत ही आपके लिए हेल्पफुल होंगे। और मैं आपको हर हर एक के सेपरेट सेपरेट टेन ईयर्स के वीडियो बना के दूंगा हर टॉपिक से अलग अलग। जैसे कि अभी inflation पे हमने कवर करे और स्पेसिमेन जो semester 2 के थे उसके भी क्वेश्चंस कवर करे। इसी तरह से हम सेंट्रल बैंक, कॉमर्शियल बैंक और ये आपका जो पहला था पार्ट उसके हम करेंगे और साथ ही साथ अदर यूनिट के भी कवर करेंगे। तो फ्रेंड अभी के लिए इतना ही है, और आई होप ये वीडियो अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ आप अपने फ्रेंड्स में ज़रूर शेयर करा करिए, और उससे आपको भी बेनिफिट होगा, और वो जो जिनको आप शेयर करेंगे तो वो आपको भी आप काफ़ी काफ़ी थैंक देंगे कि हाँ भाई उन्होंने भी, आपने भी उनको एक ऐसा गिफ्ट दिया जिससे कि उनके मार्क्स एग्जाम में ज़्यादा से ज़्यादा इंक्रीज हो सके। Thank you very much all of you.